नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे आपके किसी भी oppo के फ़ोन में factory reset मार सकते हो, यानी कि oppo के फ़ोन को जो है रीसेट कर सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सो गाइस देखो, अगर आपको भी आपके oppo के फ़ोन को रीसेट करना है ना, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो यहाँ पर आपको आपके oppo के फ़ोन में जो सेटिंग्स का ऐप होता है ना उसे ओपन कर देना है। तो यहाँ पर मैं अपने फ़ोन की जो सेटिंग्स का ऐप है उसे ओपन कर देता हूँ। जैसे हम अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करेंगे तो हमें यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, देखो यहाँ पर आपको ऐसे स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग ढूंढ लेनी है। अब उस सेटिंग का नेम क्या है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो वो वाली सेटिंग होगी इससे भी नीचे, तो यहाँ पर आपको और भी थोड़ा सा स्क्रॉल करना होगा। ओके, तो अब दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा वो वाली सेटिंग। तो वाली सेटिंग जो है ऐसे ग्रीन कलर में आएगी, साइड में आप देख सकते हो, और उसका नेम होगा सेट, सिस्टम सेटिंग्स। तो ये आप देख सकते हो सिस्टम सेटिंग्स। आपको जो है ये सिस्टम सेटिंग्स का जो ऑप्शन है ना, इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे सिस्टम सेटिंग्स के ऑप्शन पे तो आप देख सकते हो बहुत सारी जो सेटिंग्स है ना वो हमें दिखाई दे रही है related to our system. Okay, तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन ढूंढ लेना है जो कि होगा हमारा factory reset वाला। तो ऐसे डायरेक्टली तो factory reset नहीं लिखा होगा, यहाँ पर लिखा होगा बैकअप एंड रिस्टोर, ऐसा कुछ लिखा होगा। तो आपको सबसे बैकअप एंड रीसेट लिखा होगा, तो सबसे नीचे की तरफ आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा बैकअप एंड रीसेट का। तो आपको इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे बैकअप एंड रीसेट पे तो यहाँ पर आप देख सकते हो और भी बहुत सारे ऑप्शन हमें दिखाई दे रहा है। तो अब हमें factory reset करने के लिए सबसे नीचे की तरफ ऑप्शन दिखाई देगा रीसेट फ़ोन का, तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो और भी ऑप्शन है, जैसे कि रीसेट ऑल सेटिंग। अगर आपको सिर्फ सेटिंग्स को रीसेट करना है तो आप वो भी कर सकते हो, या फिर अगर आपको पूरा का पूरा डाटा रीसेट करना है आपके फ़ोन का तो फिर आप रीसेट ऑल डाटा क्लिक कर सकते हो, जिससे कि जो factory reset होता है ना वो होगा। तो यहाँ पर मैं फिलहाल के लिए तो जो है पूरा factory reset करके नहीं दिखा रहा। अगर आपको करना है तो आपको सिंपली इरेज ऑल डाटा पे क्लिक कर देना है, तो आपका पूरा का पूरा जो फ़ोन है ना उसका factory reset हो जाएगा और पूरा जैसे न्यू फ़ोन होता है वैसे आपका फ़ोन ओपन हो जाएगा। तो अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.